No fish or animal were harm in this video. इस वीडियो में किसी भी मछली या फिर जानवर को नुकसान नहीं पहुंचाया गया है। तो दोस्तों कुछ दिनों से आप लोगों को एक प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रहा था और उसके वजह से आप लोग मेरे को बहुत बार यूट्यूब पे कमेंट सेक्शन पे कमेंट किए थे, तो उसी का कुछ कमेंट का एग्जांपल आप लोगों को दे देता हूँ। लाइक एक भाई ने मेरे को कमेंट किया था कि दादा आपका वीडियो देख के मैंने betta fish का BREEDING जो है वो सक्सेसफुली कर लिया था, मगर जितना भी फ्राई है वो अचानक बिना किसी कारण के वजह से मर गया, तो इसका क्या रीज़न है? तो इसका रीज़न आज के वीडियो में बताऊंगा। और इसी की तरह एक सिमिलर एक क्वेश्चन मेरे को एक भाई ने पूछा था कि दादा मैंने आप ही का वीडियो देख के पूरा betta fish का BREEDING सक्सेसफुली किया, आपने जैसा बोला था सारा प्रोसेस मैंने ठीक से देख के किया, उसके बाद जो betta fish का फ्राई है वो हर दिन पाँच मर गया, आज कभी मैं देखता हूँ कि दस मरा पड़ा है, इसी तरीके से हर दिन पाँच दस करते करते पूरा फ्राई का जो बैच है वो पूरा ख़त्म हो गया। ऐसा क्यों हो रहा है आप लोगों के साथ? तो ये भी आज की वीडियो में क्लियर करूँगा, क्योंकि कुछ छोटे छोटे गलतियाँ हैं जो जिसके वजह से आप लोगों का एक बड़ा नुकसान हो रहा है और ऐसा दोस्तों होना नहीं चाहिए, क्योंकि आप लोगों का दिल में क्या मतलब रहता है मैं पत, मेरे को पूरा पता है, क्योंकि मैं भी आप लोगों के तरह मतलब एक टाइम बिता के आया हूँ। आप लोगों के दिल में क्या है मैं आपको पहले बता देता हूँ, उसके बाद दोस्तों इसका क्या रीज़न है उसका पॉइंट वाइज आप लोगों को बताऊँगा और उसका सॉल्यूशन भी बताऊँगा। पहले आप लोगों के दिल में क्या बात है मेरे को पता है, मैं बता देता हूँ। ज़्यादातर जो हॉबिस्ट हो एक betta fish का पेयर या फिर दो तीन betta fish का पेयर लेके एक छोटा सा फार्म स्टार्ट करने की कोशिश करते हो और सोचते हो कि इससे थोड़ा थोड़ा मुनाफा आएगा, उसके बाद उसी से मैं थोड़ा एक अपना जो हॉबी है उसको बढ़ाऊँगा, है कि नहीं मेरे को ये कॉमेंट सेक्शन पर बताना। तो इसी के लिए दोस्तों आप लोग betta fish का BREEDING करते हो, मगर betta fish का फ्राई जो है वो अगर पाँच या फिर दस बड़ा होगा तो उससे कोई मुनाफा होगा नहीं, उल्टा आपका खर्चा ज़्यादा आ जाएगा उस फ्राई को बड़ा करते टाइम पे। तो ऐसा होना नहीं चाहिए। मिनिमम अगर आप BREEDING कर रहे हो तो दो सौ तीन सौ के आसपास betta fish का फ्राई निकलना ही चाहिए। तो आज का ये वीडियो पूरा देखो, तो आपके ने, आप जो नेक्स्ट बार जो BREEDING करोगे उसमें दो सौ तीन सौ betta fish का फ्राई ज़रूर निकलेगा, क्योंकि इस वीडियो पे पॉइंट वाइज आप लोगों को समझाऊंगा कि आप लोग कौन कौन सा छोटे छोटे गलतियां कर रहे हो जिसके वजह से आप लोगों का ये बड़ा बड़ा नुकसान हो रहा है। तो वीडियो को पूरा देखना बिना स्किप करके, क्योंकि पाँच पॉइंट इस वीडियो में बताऊंगा और पाँच पॉइंट में से पाँचवा जो पॉइंट है वो सबसे इम्पोर्टेंट है। तो पांचवा पॉइंट ज़रूर से ध्यान से सुनना और जो लोग मेरे चैनल पर नए हो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरीके का इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करता रहता हूं। और इस वीडियो पे सौ लाइक का टारगेट है, मतलब हंड्रेड लाइक का, तो हंड्रेड लाइक तो आप लोग कंप्लीट करवा ही सकते हो एक दो घंटे के अंदर, क्योंकि चार पाँच हज़ार बंदे इस वीडियो को देखोगे तो सौ लाइक तो ईजिली हो जाएगा। तो सौ लाइक ज़रूर से कंप्लीट करवा देना। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को सीधा शुरू कर देते हैं।
तो दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग पे जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला टोटल इस वीडियो में पाँच पॉइंट के ऊपर बात करेंगे। तो पाँच पॉइंट दोस्तों क्या क्या होने वाला है वीडियो के स्टार्टिंग में ही आपको बता देता हूँ, उसके बाद वीडियो में आगे पूरा बात करेंगे वो पॉइंट के बारे में। तो पहला पॉइंट जो होगा दोस्तों वो टैंक साइज़ के ऊपर है। ब्रीडिंग टैंक जो है वो उसका साइज़ क्या होगा और ग्रूमिंग टैंक का साइज़ क्या होगा, दोनों के बारे में बात करेंगे। और जिस टैंक पे आप ब्रीडिंग कर रहे हो उसी टैंक पे क्या आप फ्राई को ग्रूमिंग कर पाओगे उसके बारे में भी बात करेंगे। प्रॉब्लम क्या है, एडवांटेज क्या है, वो सब दोस्तों वीडियो में डिटेल में बात करेंगे, वीडियो में आगे देखते रहो। और दोस्तों सेकेंड पॉइंट जो है वो है वाटर क्वालिटी। तो कौन से पानी पे आप लोगों को बेटा फिश फ्राई बड़ा करना चाहिए, कौन से पानी पे ब्रीड करना चाहिए, क्या तालाब का green water betta fish fry बड़ा करने के लिए अच्छा है या फिर आर्मोड लिप का जो रेड वाटर है वो अच्छा है या फिर पूरा क्रिस्टल क्लियर वाटर जो है वो अच्छा होगा। तो कौन सा पानी अच्छा रहेगा वो आज की इस वीडियो में बताऊंगा सेकंड पॉइंट पे, तो इसके लिए भी वीडियो को पूरा देखते रहो। और थर्ड पॉइंट पे दोस्तों आप लोगों को बताऊंगा बेटा फिश का कौन सा मौसम पे ब्रीडिंग करना है, मतलब ब्रीडिंग सीज़न कौन सा होना चाहिए। तो वो जानने के लिए दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को एक अंदाज़ा दे देता हूँ। बेटा फिश जो है वो गर्मी का जो मतलब जो इन्वायरमेंट पे नेचुरली रहता है वहाँ पे दोस्तों गर्मी का मौसम है, मगर हमारे यहाँ पे दोस्तों गर्मी उससे ज़्यादा है। तो उसके बारे में तो वीडियो में आगे बात करेंगे, कौन से महीने पे आप बेटा फिश का ब्रीडिंग के लगाओगे तो सबसे अच्छा रिजल्ट मिलेगा, वो थर्ड पॉइंट पे बात करेंगे। और दोस्तों जो फोर्थ पॉइंट है मतलब जो चौथा पॉइंट है वो दोस्तों होने वाला है बेटा फिश के खाने के ऊपर। तो दोस्तों कौन से स्टेज पे कौन सा खाना बेटा फिश फ्राई को देना चाहिए वो वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न है कि कौन सा खाना देना चाहिए। बहुत सारे लोग पैलेट फूड जो है वो क्रॉस करके डालते हो, ऐसा नहीं करना है दोस्तों, ये बिल्कुल फालतू तरीका है। और दूसरा क्या क्या तरीका है जिस तरीके से आप लोग बिना लाइव फूड के बेटा फिश फ्राई को बड़ा कर पाओगे वो फोर्थ पॉइंट पे बताऊंगा। और दोस्तों फिफ्थ पॉइंट मतलब जो पांचवा पॉइंट है, जैसे कि मैंने बोला था वीडियो के स्टार्टिंग पे, सबसे ज़्यादा मतलब वही पॉइंट आप आप लोगों के लिए ज़रूरी है। बहुत सारे लोग दोस्तों पांचवें पॉइंट के बारे में मेरे से एग्री करोगे कि यूट्यूब पे अभी बहुत सारे लोग चैनल खोल के बैठे हैं और बहुत सारे लोग मिस इन्फॉर्मेशन भी दे रहा है। तो इसके लिए दोस्तों मेरा क्या राय है वो वीडियो के एंड पे फिफ्थ पॉइंट जब आएगा तब दोस्तों आप लोगों को बताऊँगा। उसके लिए दोस्तों आप लोग वीडियो को पूरा देखते रहो। तो पाँच पॉइंट में से पहला जो पॉइंट है उसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों पहला जो पॉइंट था वो ब्रीडिंग टैंक और ग्रूमिंग टैंक के ऊपर था। तो पहले दोस्तों ग्रूमिंग टैंक और ब्रीडिंग टैंक क्या होता है आप लोगों को समझा देता हूँ। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है ब्रीडिंग टैंक मतलब जिस टैंक पे आप लोग बेटा फिश पेयर को ब्रीडिंग करोगे उसको ब्रीडिंग टैंक बोला जाएगा, और जिस टैंक पे आप लोग बेटा फिश फ्राई को बड़ा करोगे उसको ग्रूमिंग टैंक बोला जाएगा। मतलब जिस टैंक पे आप लोग बेटा फिश फ्राई को ग्रूम करोगे उसी को ग्रूमिंग टैंक बोला जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे लोगों का ये कन्फ्यूज़न है कि जिस टैंक पे मैं बेटा फिश पेयर को ब्रीडिंग कर रहा हूँ उसी टैंक पे ही तो मैं बेटा फिश फ्राई को बड़ा कर पाऊँगा, मतलब बेटा फिश फ्राई को ग्रूमिंग कर पाऊँगा। तो ब्रीडिंग टैंक और ग्रूमिंग टैंक अलग क्यों होना चाहिए? तो यहाँ पे आप लोगों का कन्फ्यूज़न आप दूर को दूर कर देता हूँ पूरा, ठीक है। तो सबसे पहले देखो बेटा फिश ब्रीडिंग के लिए अगर बड़ा जगह पे ब्रीडिंग करोगे तो कुछ डिसएडवांटेज भी है और कुछ एडवांटेज भी है। पहले दोस्तों आप लोगों को एडवांटेज बता देता हूँ। पहला बात दोस्तों, फीमेल जो है वो डैमेज नहीं होगा। बहुत बार क्या होता है, मेल जो है वो फीमेल के ऊपर अटैक कर देता है, फीमेल का फिन जो है वो फाड़ देता है। मगर दोस्तों बड़ा जगह पे अगर BREEDING करोगे तो betta fish जो मेल है वो फीमेल के ऊपर अटैक करेगा नहीं। अटैक करेगा भी तो फीमेल जो है वो बड़ा जगह होने की वजह से भाग जाएगा, तो फीमेल के ऊपर डैमेज नहीं आएगा। यह हो गया एक एडवांटेज। दूसरा दोस्तों जो एडवांटेज है वो यही है कि मेल थोड़ा सा फ्रीली स्विम कर पाएगा, चारों तरफ भाग दौड़ कर पाएगा, तो उसके वजह से वो स्ट्रेस में कम आएगा, तो BREEDING का सक्सेस रेट भी ज़्यादा रहेगा। अब यहाँ पे दोस्तों कुछ डिसएडवांटेज भी है। वो दोस्तों क्या है, बड़ा जगह पे अगर BREEDING करोगे और फीमेल अगर मतलब मेल को पसंद नहीं करता है तो फीमेल कभी अंडा डालेगा ही नहीं, क्योंकि बड़ा जगह है। तो बड़ा जगह से दोस्तों मैं आपको पहले समझा देता हूँ, ठीक है। बहुत सारे लोग बड़ा जगह से समझ रहे हो कि एक फुट का टैंक, एक फुट का टैंक को मैं बड़ा जगह नहीं बोल रहा हूँ। betta fish breeding के लिए मिनिमम एक फुट का टैंक चाहिए, वो छोटा टैंक है। मैं बड़ा जगह से मेरा मतलब है कि तीन फुट का टैंक, ठीक है। तीन फुट का टैंक को मैं बड़ा जगह बोल रहा हूँ। सबसे पहले आप लोगों को क्लियर कर देता हूँ, तीन फुट का टैंक मतलब बड़ा टैंक और एक फुट का टैंक मतलब छोटा टैंक। तो तीन फुट के टैंक पे BREEDING करोगे तो पहला जैसे कि दो एडवांटेज बोला, फीमेल डैमेज नहीं होगा और मेल स्ट्रेस फ्री रहेगा, ये दो एडवांटेज आपको मिलेगा। मगर तीन फुट के टैंक पे मतलब बड़ा टैंक पे अगर आप लोग BREEDING करोगे तो डिसएडवांटेज क्या है दोस्तों, डिसएडवांटेज यही है कि फीमेल अगर मेल को पसंद नहीं करेगा तो वो मेल के पास जाएगा भी नहीं। मेल जब अटैक करेगा तो फीमेल उसका छोटा फिन होगा तो उसके वजह से फीमेल जल्दी से भाग जाएगा, मेल उसका पीछा करते करते थक जाएगा बार बार, तो उस उन दोनों का BREEDING होने में बहुत टाइम लग जाएगा, एक हफ्ता भी लग सकता है, दो हफ्ते भी लग सकता है। कभी कभार ऐसे भी होता है कि BREEDING ही नहीं होगा, तो ये एक डिसएडवांटेज है। अब छोटे जगह पे मतलब एक फुट के टैंक पे BREEDING करवाने का क्या फ़ायदा है, मेल जो है वो फीमेल को बार बार चेस करेगा। अगर वो अच्छा मेल होगा तो फीमेल के ऊपर अटैक नहीं करेगा, मगर फीमेल तो बड़ा जगह नहीं होने की वजह से भाग के बाहर नहीं जा पाएगा। तो फीमेल क्या करेगा, मेल के साथ अंडा मतलब ले कर देगा, मेल के ऊपर अट्रैक्ट होके अंडा जो है वो ले कर देगा। यही दोस्तों छोटे जगह पे BREEDING करने का फ़ायदा है कि फीमेल अंडा जल्दी डाल देता है, जल्दी BREEDING हो जाता है। तो BREEDING का जो सक्सेस रेट है यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा होता है बड़ा जगह जगह के मुकाबले। अब दोस्तों BREEDING टैंक और ग्रूमिंग टैंक दोनों में डिफरेंस क्यों रखने के लिए बोला, क्योंकि छोटे जगह पे BREEDING करोगे तो BREEDING का सक्सेस रेट ज़्यादा रहेगा, बड़ा जगह पे BREEDING का सक्सेस रेट कम रहता है। मगर इन केस अगर आपका बड़ा जगह पे BREEDING जो है वो सक्सेसफुली हो गया तो जो फ्राई है उसको आप लोगों को मतलब ट्रांसफ़र नहीं कर पाएगा, करना पड़ेगा। मतलब छोटे जगह पे आप लोग अगर BREEDING करोगे एक फुट का टैंक पे तो उसमें तो आप लोग betta fish फ्राई को बड़ा नहीं कर पाओगे, उसके लिए बड़ा जगह चाहिए। तो बड़ा जगह पे जब आप ट्रांसफ़र करने जाओगे, बहुत सारे लोगों को ट्रांसफ़र करना नहीं आता है बड़ा जगह पे, तो वो लोग गलती से मतलब betta fish फ्राई को डायरेक्ट छोड़ देता है। तो डायरेक्ट छोड़ना नहीं है, किस तरीके से छोड़ना है वो भी बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले आपको चार से पाँच घंटे के लिए जो छोटा टैंक है उसको जिस टैंक पे छोड़ने वाले हो उस टैंक पे पानी का टेम्परेचर सेम करने के लिए रख देना है, मतलब चार से पाँच घंटे के लिए। उसके बाद आप लोगों को जो छोटा टैंक का पानी है वो धीरे धीरे बड़े टैंक पे डालते जाना है, ताकि मछली के शरीर में पानी का जो फोर्स है वो ना लगे।
उसके बाद आप लोगों को धीरे से जो छोटा टैंक है वो उठा लेना है। तो इसी तरीके से आप लोगों को छोड़ना है। इसके बारे में एक डिटेल में वीडियो आएगा। इस वीडियो में आप लोगों को बस छोटे से आप लोगों को समझा दिया। तो ये वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। इस वीडियो में कुछ पॉइंट है जो इस वीडियो में मैं नहीं बता रहा हूँ, उस वीडियो में आप लोगों को डिटेल में बताऊँगा। तो ये था दोस्तों पहला पॉइंट। अब दोस्तों सेकंड जो पॉइंट था उसके बारे में बात करते हैं। अब दोस्तों जो सेकंड पॉइंट था वो था वाटर क्वालिटी के ऊपर। तो तीन तरीके का पानी मैंने आपको बोला था। पहला दोस्तों क्लियर वाटर, दूसरा दोस्तों बोला था ग्रीन वाटर और तीसरा दोस्तों बोला था आलमंड लीफ का रेड वाटर। तो ये तीनों पानी ही betta fish के लिए चाहिए होगा। तो कहाँ पे कौन सा पानी आपको देना है आप लोगों को डिटेल में समझा देता हूँ पहले। तो पहली बात दोस्तों, आप जब BREEDING कर रहे हो, BREEDING टैंक पे आप लोगों को पूरा कांच जैसे क्लियर पानी आप लोगों को चाहिए होगा, क्योंकि BREEDING टैंक पे अगर आप लोग ग्रीन वाटर यूज़ करोगे, तालाब का जैसा पानी होता है ग्रीन कलर का, तो वो पानी पे दोस्तों बहुत सारा बैक्टीरिया हो सकता है, फंगस हो सकता है, जो कि एग को ख़राब कर सकता है। तो BREEDING टैंक पे आप लोग कांच जैसे क्लियर वाटर यूज़ करो तो आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा। अब सेकंड दोस्तों ग्रूमिंग टैंक के ऊपर बात करते हैं। तो ग्रूमिंग टैंक मतलब जिस टैंक पे आप लोग betta fish फ्राई को बड़ा करोगे उस टैंक पे आप लोग ग्रीन वाटर यूज़ करो, क्योंकि ग्रीन वाटर के साथ बहुत सारा बैक्टीरिया आता है, वो बैक्टीरिया को खा के betta fish का जो फ्राई है वो बड़ा हो जाएगा। बहुत सारे बैक्टीरिया में मैं बोल रहा हूँ पैरामोसियम, इन्फ्यूसोरिया, ये सब होता है, तो वो सब बैक्टीरिया को खा के betta fish का फ्राई बड़ा होगा। उसके बाद वो betta fish का फ्राई जो है वो ब्राइन श्रिम्प खाएगा, क्योंकि जो दो दिन का betta fish का फ्राई होता है, जो फ्रीली स्विम करना सीखा है, वो डायरेक्ट ब्राइन श्रिम्प को खा नहीं पाता है, क्योंकि उसका साइज़ जो है वो ब्राइन श्रिम्प के साइज़ का ही होता है, तो उसके मुंह में वो फिट नहीं होता है। तो दो या तीन दिन तक अगर आप लोग betta fish फ्राई को ग्रीन वाटर में रखोगे या फिर betta fish फ्राई का टैंक पे ग्रीन वाटर डालोगे तो वो पैरामोसियम और इन्फ्यूसोरिया को खा के थोड़ा सा साइज़ जो है वो बड़ा हो जाएगा, उसके बाद वो ब्राइन श्रिम्प खा पाएगा। तो इसके लिए दोस्तों आप लोगों को ग्रीन वाटर की बात बोल रहा हूँ। और ग्रूमिंग टैंक पे दोस्तों ग्रीन वाटर डालने का एक और फ़ायदा है, जब दोस्तों आप लोग मतलब betta fish का फ्राई जो है वो दो ढाई महीने का हो जाता है तो क्या होता है दोस्तों, मेल बेटा जो है वो एक दूसरे को देख के फाइट करना स्टार्ट कर देता है। अगर ग्रीन वाटर में रखोगे या फिर आलमंड लीफ का पूरा रेड पानी पे रखोगे तो वो एक दूसरे को देख नहीं पाएगा, ज़्यादा अच्छे से देख नहीं पाएगा। तो क्या होगा दोस्तों, मेल और मतलब मेल में जो एग्रेशन है एक दूसरे के ऊपर वो कम रहेगा, क्योंकि वो एक दूसरे को देख नहीं पाएगा। अचानक से अगर आप लोग दो मेल को क्लियर पानी पे रख दोगे तो वो दो मेल जो है वो फाइट करना चालू हो जाएगा, एक दूसरे का फिन फाड़ देगा, आँख जो है वो निकाल लेगा तो मर जाएगा। तो इसीलिए ग्रूमिंग टैंक पे मैं बोलूँगा पूरा जो ग्रीन वाटर है वो यूज़ करो। अब दोस्तों रेड वाटर जो आलमंड लीफ का पानी है वो कहाँ पे यूज़ करना है, वो दोस्तों आप लोगों को तब यूज़ करना है जब आप लोग पूरा मछली जो है वो जारिंग कर लोगे, एक एक बॉटल में सेपरेटली रख दोगे। उसके बाद आप लोगों को जो आलमंड लीफ है वो उस पानी पे यूज़ करना है, क्योंकि उस पानी पे अगर आलमंड लीफ डालोगे तो छोटा मतलब जगह पे मछली है तो उस मछली के शरीर में फंगस वगैरह लगने का जो चांसेस है वो ज़्यादा है। आलमंड लीफ डाल दोगे तो कोई भी फंगस वगैरह नहीं आएगा।
और आर्मल लीफ का जो पानी है दोस्तों वो तीनों स्टेजेस पे ही आप लोग यूज़ कर सकते हो। BREEDING टैंक पे भी डाल सकते हो, ग्रूमिंग टैंक पे भी डाल सकते हो, और जिस बॉटल पे आप मछली को रखने वाले हो जार जार में, उसमें भी आप लोग यूज़ कर सकते हो। तो ये था दोस्तों पानी के ऊपर सेकेंड पॉइंट। आप दोस्तों बात करते हैं थर्ड पॉइंट पे। अब दोस्तों थर्ड पॉइंट बताऊंगा कि कौन से वेदर में betta fish का BREEDING सबसे अच्छा होता है, betta fish breeding के लिए कौन सा महीना सबसे बढ़िया रहेगा। उससे पहले दोस्तों आप लोगों को बता देता हूं, जो लोग अभी तक वीडियो को देख रहे हो एक लाइक ज़रूर से कर देना, और अभी तक वीडियो देख रहे हो तो कमेंट सेक्शन पे ओल्ड दादा इस बैक लिख दो, क्योंकि इसी तरीके का इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं बहुत दिनों से नहीं बना रहा हूँ। अब दोस्तों इसी तरीके का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोगों को ला के दूंगा, क्योंकि कुछ दिनों से मेरे को भी बहुत काम था, इसके वजह से मैं वीडियो ला नहीं पा रहा था, और इसी तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने में टाइम बहुत लगता है। तो ज़रूर से लाइक कर देना और आपका जितना भी betta fish लवर फ्रेंड है वो सभी को शेयर कर देना, क्योंकि ये वीडियो पे जो इन्फॉर्मेशन पे दे रहा हूँ वो पूरे यूट्यूब पे शायद ही किसी ने दिया होगा, क्योंकि ज़्यादातर लोगों के पास ये सब नॉलेज नहीं है। मैं अपना नॉलेज शेयर कर रहा हूँ तो आप लोगों का फ़ायदा ही फ़ायदे के लिए ही शेयर कर रहा हूँ। तो ज़्यादा बात को आगे खींचेंगे नहीं, सीधा बात करते हैं betta fish का BREEDING सीज़न के बारे में। तो betta fish breeding के लिए कौन सा वेदर सबसे अच्छा रहता है वो आपको सबसे पहले बता देता हूँ। उसके बाद आप लोग खुद से डिसाइड कर पाओगे कि कौन से मौसम पे, मतलब कौन से मंथ, जनवरी, फरवरी, मार्च, कौन से महीने पे आप लोग अच्छे से BREEDING कर पाओगे। तो देखिए betta fish breeding के लिए गर्मी जो है वो चाहिए होगा, गर्मी के मौसम पे अच्छा होता है, मगर ऐसा मौसम चाहिए जहाँ पे थोड़ा सा बारिश हो रहा है। लाइक betta fish के BREEDING टैंक पे बारिश गिरना नहीं चाहिए, मगर गर्मी के मौसम पे जब बारिश होता है उस टाइम पे betta fish का BREEDING सबसे अच्छा होता है। हमारे बांग्ला में काल बैसाखी नाम का एक मतलब स्टॉर्म आता है, जो जिस टाइम पे betta fish का BREEDING मेरे यहाँ पे सबसे अच्छा होता है, क्योंकि उस टाइम पे दोस्तों क्या होता है, आ, मार्च या फिर अप्रैल का महीना होता है, मतलब अभी जो टाइम है ऐसा होता है। और उस टाइम पे क्या होता है, जो शाम के टाइम पे बारिश होता है तो वेदर जो है वो ठंडा हो जाता है, तो उसके वजह से मेल बेटा को मतलब बहुत ज़्यादा काम रहता है। आप लोगों को भी पता होगा, जब betta fish जो है वो बाबल नेस्ट पे अंडों को रख देता है, उसके बाद फीमेल को हटा देता हूँ, तो मेल बेटा दो तीन दिन तक उस अंडों की देखभाल करता है, सोता नहीं है अच्छे से, हमेशा अपना जो साइड का फिन है वो आ, मतलब आ, हिलाता रहता है। उसके बाद वो मेल क्या करता है, नीचे से ऑक्सीजन का एक फ़्लो मेंटेन करता है, तो बहुत सारा काम होता है। और गर्मी के मौसम पे हम लोग ज़्यादा काम करेंगे तो क्या होगा, हम लोग स्ट्रेस में आ जाएंगे, स्ट्रोक होकर मर जाएंगे। कभी पता चला मैं स्ट्रोक होकर मर गया, इतना काम होता है फार्म पे। अरे मैं मज़ाक कर रहा था भाई, आप लोग सीरियस में मत लो। तो मतलब मैं जो बोल रहा था, back to the point, video के मेन पॉइंट पे आते कि betta fish जो है वो इतना काम करता है, तो betta fish भी स्ट्रेस में आ जाता है। और स्ट्रेस में आके कभी कभार मेल बेटा क्या करता है, अपने खुद के अंडों को खा लेता है, या फिर जो वफादार अच्छा मेल होगा वो क्या करेगा, अंडों के पास जाएगा ही नहीं, खुद मतलब दूसरे साइड पे जाके बैठ जाएगा। कभी कभार मेल जो है वो स्ट्रेस में आके मर सकता है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ हमेशा ऐसा एक वेदर को चूज़ कीजिए जहाँ पे गर्मी थोड़ा सा होगा और बारिश थोड़ा सा होगा तो ही काम चल जाएगा। और सबसे बेस्ट मौसम मेरे ख्याल से, मेरा रिकमेंडेशन मानोगे तो फेब्रुआरी में है। फेब्रुआरी में क्यों दोस्तों? क्योंकि जनवरी के एंडिंग आते आते थोड़ा सा गर्मी हो जाता है और फेब्रुआरी में क्या होता है, गर्मी का मौसम भी आने वाला होता है और सर्दी का मौसम ख़त्म होने वाला होता है। तो दोनों में जो टेम्परेचर का फ्लक्चुएशन है दोस्तों वो कम हो जाता है। तो उस टाइम पे एकदम अच्छा खासा वेदर होता है जब आप ब्रीडिंग कर पाओगे उस टाइम पे। तो हमारे यहाँ पे सरस्वती पूजा जो मतलब सरस्वती जो पूजा होता है शिवरात्रि के टाइम पे, ऐसा मतलब जो टाइम है, मैं मतलब त्यौहार के नाम पे बोल रहा हूँ, जो शिवरात्रि का टाइम है वो सबसे बेटर होता है। शिवरात्रि के एक हफ्ते बाद उस टाइम पे betta fish का ब्रीडिंग सबसे बेस्ट होता है मेरे हिसाब से। तो आप लोग इस तरह से betta fish का ब्रीडिंग जो है वो कर सकते हो। मैंने पूरा आपको बता दिया कैसा वेदर चाहिए, तो इस हिसाब से आप लोग betta fish का ब्रीडिंग कर सकते हो। अब दोस्तों बढ़ते हैं चौथे पॉइंट की तरफ, मतलब फोर्थ पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। अब दोस्तों जो फोर्थ पॉइंट है वो मेरे ख्याल से अभी तक जो पॉइंट आपको बताता आया हूँ ये तीन पॉइंट पे सबसे ज़्यादा मैटर करता है, क्योंकि खाना जो है वो चाहिए होता है। कोई भी जीव हो, चाहे मैं हूँ चाहे आप हो, किसी को भी खाने के बारे में मतलब बोलोगे तो भूख लग जाएगा। अभी बिरयानी खाने का मन कर रहा है किस किस को मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना। वैसे आज मेरा बिरयानी खाने का मन कर रहा है तो आज जाऊंगा। हमारे यहाँ पे मुस्कान नाम का एक बिरयानी का दुकान है, वहाँ पे अच्छा बिरयानी मिलता है, ठीक है। पता नहीं वीडियो में मैं बीच बीच में अभी क्यों खो जा रहा हूँ। तो जैसा बोल रहा था फोर्थ पॉइंट पे खाने के बारे में, तो betta fish फ्राई को कौन सा खाना देना चाहिए कौन से स्टेज पे वो बता देता हूँ। तो देखिए सबसे पहले betta fish फ्राई जो हैच हुआ उस टाइम पे कोई भी खाना उसको चाहिए नहीं, दो दिन तक उसको कोई भी खाना मत देना। जब betta fish का फ्राई फ्रीली स्विम करेगा चारों तरफ, उस टाइम पे दोस्तों आप लोगों को ग्रीन वाटर देना पड़ेगा betta fish breeding टैंक पे। अब ब्रीडिंग टैंक पे भी ग्रीन वाटर दे सकते हो या फिर ग्रीन वाटर वाले एक बड़ा सा ग्रूमिंग टैंक बना सकते हो। उस टैंक पे आप लोग जितना भी betta fish का फ्राई है वो डाल देना, तो betta fish जो है वो इन्फ्यूसोरिया और पैरामोसियम खा के बड़ा हो जाएगा। और इसी तरीके से दो या तीन दिन तक जब betta fish का फ्राई इन्फ्यूसोरिया पैरामोसियम खा के बड़ा हो जाएगा, उस टाइम पे आप लोग जो बेबी ब्राइन श्रिम्प है वो हैच करके खिला सकते हो। बेबी ब्राइन श्रिम्प आप लोगों को कहाँ पे मिलेगा आप लोगों को बता देता हूँ। आप लोग डिस्क्रिप्शन एक बार चेक करो, वहाँ पे मैंने एक लिंक दिया हुआ है, वो आप लोग खरीद सकते हो। उसका प्राइस जो है वो एक सौ साठ, एक सौ अस्सी रुपये पे आता है अमेज़न फ्लिपकार्ट पे। तो वो कैप्सूल खरीद के आप लोग हैच कर सकते हो। किस तरीके से हैच करना है मेरे चैनल पे ऑलरेडी एक वीडियो है, आप लोग यूट्यूब पे जाके सर्च कर लेना, बेबी ब्राइन श्रिम्प लिख के shib sankar malick सर्च करोगे तो मेरा वीडियो आ जाएगा, वो देख के आप लोग बेबी ब्राइन श्रिम्प हैच कर सकते हो, या फिर दूसरा किसी का भी वीडियो देख के आप लोग हैच कर लेना। मेरा वीडियो ही देखना है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ। मेरा सिर्फ यही भी यही मोटिव है कि आप लोगों का ब्रीडिंग जो है वो सक्सेसफुली हो जाए। तो दो तीन दिन के बाद आप लोग betta fish को ब्राइन श्रिम्प खिला सकते हो। अब ये जो ब्राइन श्रिम्प है तो थोड़ा सा महंगा है, मगर जिन लोगों के पास ब्राइन श्रिम्प खरीदने का पैसा नहीं है या फिर जिन लोगों को ब्राइन श्रिम्प मतलब ख़रीदना नहीं चाहते हो, इतना पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हो, उन लोगों के लिए बोलता हूँ एक जो खिला सकते हो। मतलब जो उबले हुए अंडों का जो जर्दी है, हार्ड बॉयल जो एग है, वो आप लोग दे सकते हो। वो एकदम छोटा छोटा करके देना है, एकदम पानी पे दूध जैसा घोल के। उसके ऊपर मेरे चैनल पे ऑलरेडी दो वीडियो है, आप लोग जाके देख सकते हो। एक योग shib sankar malick लिखोगे, एक योग betta fish shib sankar malick, ऐसे कुछ लिखो यूट्यूब पे, मेरा ही वीडियो आ जाएगा, वो देख सकते हो। उसमें मैंने अच्छे से बताया है किस तरीके से खिलाना है। फिर भी इस वीडियो में थोड़ा सा बता देता हूँ, जितना कम डालोगे उतना अच्छा है, क्योंकि betta fish का फ्राई बहुत कम खाता है। और मैं बोलूँगा जिस टैंक पे आप लोग betta fish फ्राई को बड़ा कर रहे हो वो बहुत बड़ा टैंक पे बड़ा करो। मिनिमम तीन फुट के टैंक पे आप लोग बड़ा करोगे तो आप एक योग दे सकते हो, क्योंकि दो फुट या फिर डेढ़ फुट के टैंक पे अगर आप लोग एक योग दोगे तो पानी जो है वो एमोनिया होके मर जाएगा। और वीडियो के स्टार्टिंग पे मैंने जो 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 मतलब पॉइंट आप लोगों को बोला था कि ये ये कमेंट आ रहा था ना, betta fish का फ्राई मर गया, इसके वजह से ही हो रहा था। आप लोग ज़्यादा खाना डाल रहे थे, ज़्यादा एमोनिया हो रहा था, उसके वजह से आप लोगों का फ्राई मर रहा था। तो यही दोस्तों रीज़न था। अब दोस्तों betta fish फ्राई को एक योग या फिर बेबी ब्राइन श्रिम्प खिला खिला के जब दस पंद्रह दिन हो जाएगा, उसके बाद आप लोग डाफनिया खिला सकते हो। जिन लोगों के पास डाफनिया नहीं है वो लोग ये ब्राइन श्रिम्प भी खिला सकते हो, एक योग भी उस टाइम पे खिला सकते हो। और जब उसका उम्र जो है वो एक महीना हो जाएगा, उसके बाद आप लोग ट्यूब ट्यूबफ्लेक्स वार्म खिला सकते हो। और ट्यूबफ्लेक्स वार्म लाइव अगर खिला रहे हो तो एक चीज़ मैं वीडियो में बोल देता हूँ, आप लोग उसको अच्छे से ब्लेड से काट काट के खिलाना। पूरा साबुत अगर मतलब दे दोगे पूरा एक ट्यूबफ्लेक्स वार्म तो betta fish का फ्राई उसको खा नहीं पाएगा, उसके गले में अटक जाएगा, मर जाएगा। आप लोग ब्लेड से या फिर चाकू से टुकड़ा टुकड़ा काट काट के उसके बाद ट्यूबफ्लेक्स वार्म को देना, तो betta fish फ्राई अच्छे से खा पाएगा। और जिन लोगों के पास लाइव ट्यूबफ्लेक्स वार्म नहीं है वो लोग जो ड्राई ट्यूबफ्लेक्स वार्म आता है उसी को कैंची से एकदम छोटा छोटा काट के पानी में अच्छे से घोल लेना। उसके बाद betta fish का जो फ्राई है उस टैंक पे वो पानी डाल देना, तो वो betta fish का जो फ्राई है वो खा लेगा। और जब दोस्त इस तरीके से आप लोग एक हफ्ता खिलाओगे तो साबुत एक ट्यूबफ्लेक्स वार्म खाने के लायक फ्राई बड़ा हो जाएगा। उसके बाद आप लोग लाइव ट्यूबफ्लेक्स वार्म डायरेक्ट पूरा साबुत डाल सकते हो, या फिर जो ड्राई वाला ट्यूबफ्लेक्स वार्म है वो पानी पे साबुत घोल के खिला सकते हो, उसको कैंची से काटने का कोई ज़रूरत नहीं होगा। तो ये था दोस्तों चौथा पॉइंट। चौथा पॉइंट के बाद दोस्तों आप सीधा बढ़ते हैं मेन सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी पॉइंट है पांचवा पॉइंट। तो चलिए सीधा पांचवा पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं।
तो दोस्तों पांचवा पॉइंट बताने से पहले आप लोगों को मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि किसी से भी मेरा कोई गुस्सा नहीं है, किसी से भी मेरा कोई हेट नहीं है कि मैं उसके बारे में बोलूँगा, किसी का नाम मैं नहीं लूँगा। मगर पांचवा पॉइंट बताने से पहले एक चीज़ मैं आप लोगों को पूरा क्लियरली बता देता हूँ कि यूट्यूब पे अभी बहुत सारा चैनल हो चुका है। तो हर एक बंदा क्या कर रहा है दोस्तों, व्यूज़ के चक्कर में किसी का भी वीडियो उठा रहा है या फिर किसी का भी मतलब मछली कहाँ से ख़रीद के ला रहा है, लोकल से यहाँ से वहाँ से मछली खरीद के ला रहा है, खुद BREEDING नहीं कर पा रहा है मगर BREEDING का वीडियो बना रहा है। किसी के पास डिस्कस मछली है नहीं, वो डिस्कस BREEDING का वीडियो बना रहा है, कहाँ से वीडियो डाउनलोड कर लिया, ऊपर से वॉइस दे रहा है, डिस्कस BREEDING का वीडियो बना रहा है, किसी ने मतलब बेटा BREEDING का वीडियो बना दिया। तो ऐसा बहुत सारे लोगों ने किया है, ठीक है। मैं किसी का भी नाम ले लूँगा, मेरा बहुत सारे दोस्त थे डिस्कस BREEDING करने वाले, तो उनको मैं तहे दिल से शुक्रिया, मतलब डिस्कस जो BREEDING करता है उन लोगों के लिए मतलब अलग से एक सल्यूट है, क्योंकि वो लोग वाटर का जो केमिस्ट्री है वो अच्छे से जानता है। मगर कुछ लोग ऐसा है कि जो betta breeding, discus breeding, angel breeding इस सब के बारे में वीडियो बना चुका है, मगर घर में उसके पास एक ही टैंक है जिसमें गोल्ड फिश पड़ा हुआ है, जिसको अच्छे से खाना नहीं मिलता है। ऐसा दोस्तों आप लोग मेरे से भी एग्री करोगे, जो लोग मतलब ईमा मतलब जिन लोगों के दिमाग में दिमाग है वो लोग मेरे से मतलब एग्री करोगे, बाकी जिन लोगों के दिमाग में भूसा बड़ा है वो लोग उन्हीं को जाके सब्सक्राइब कर रहा है, उन्हीं का सब्सक्राइबर बढ़ रहा है। तो ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूबर को मैंने देखा बेटा BREEDING का वीडियो बना रहा है, उसमें क्या दिखा रहा है पता है, मेल को बाहर छोड़ दिया है बंदे ने, अंदर एक एक्वेरियम पे फीमेल को छोड़ा है बड़े से टैंक पे, और मेल जब बबल नेस्ट बना रहा है बोल रहा है कि देखो ये मेल बबल नेस्ट बना रहा है, इस ये बबल नेस्ट को उठा के फीमेल के टैंक पे डालना पड़ेगा, उसके बाद मेल को उठा के फीमेल का टैंक पे डालना पड़ेगा। अब बताओ भाई, उसी के वीडियो में व्यूज़ आ रहा है, उसी के चैनल पे सब्सक्राइबर बढ़ रहा है, कैसा यूट्यूब है। तो ऐसा मेरे इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसमें मिसलीडिंग है, लोगों का नुकसान हो रहा है, लोगों का नुकसान हो रहा है मतलब मेरा सब्सक्राइबर का भी नुकसान हो रहा है, क्योंकि आप लोग में से भी बहुत सारे लोग वीडियो को जाके देखते हो। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ किसी का भी वीडियो देख के इन्फ्लुएंस मत हो, आप लोग सबसे पहले रिसर्च करो थोड़ा सा, ठीक है। जिसके पास अच्छा खासा मछली का सेटअप है, जो एक्सपीरियंस है, उसके बाद उसका वीडियो देखो, ठीक है। मेरा भी ऊपर आप लोग यकीन मत करो, इतने देर तक आप लोग जो वीडियो देख रहे हो बीस बाईस मिनट का, आप लोग इस पर भी यकीन मत करो, मेरे चैनल पे जाके दूसरा वीडियो देखो, उसके बाद यकीन करो। मैं ऑलरेडी betta fish breeding पे बारह साल तक हूँ, मतलब बारह साल का मैं एक्सपीरियंस है, मैं बोल रहा हूँ। मार्केट पे बहुत सारा लोगों को मैंने आते हुए देखा है, बहुत सारे लोगों को जाते हुए देखा है, क्योंकि दोस्तों मेरा एक्सपीरियंस इतना है, आप लोगों को मैं बता रहा हूँ। ये फालतू के लोगों पे ऊपर भरोसा मत करो, आप खुद से एक्सपीरियंस करो, या फिर खुद से एक्सपीरियंस नहीं है तो किसी बीडर से जाके बात करो जो मतलब आपको ट्रस्ट करे। ऐसा नहीं है कि किसी भी फालतू के बीडर के पास चला गया जो BREEDING करना नहीं जानता है, आपको दो मेल पकड़ा देगा प्लाकेट का, बोलेगा कि ये प्लाकेट का पेयर है, जाके छोड़ दो, BREEDING होगा। घर पे लाके छोड़ोगे दोनों मेल फाइट करके मर जाएगा। ऐसा भी हुआ है बहुत सारे सब्सक्राइबर के साथ, क्योंकि आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के साथ बात होता है ना, मेरे को भी पता है ऐसा, तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ।
बाकी दोस्तों यही था दोस्तों पांचवा पॉइंट कि किसी से भी इन्फ्लुएंस होके, ये फालतू के जितने भी यूट्यूबर लोग हैं ना, इनसे इन्फ्लुएंस होके आप लोग betta fish breeding मत करो। अब सभी को मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, बहुत सारे लोग बोलेगा कि यूट्यूबर्स को फालतू बोल रहा है, तू भी तो एक यूट्यूबर है, तो ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ। बहुत सारे यूट्यूबर अच्छा खासा वीडियो बना रहा है तो उन लोगों के लिए सल्यूट है। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही था, देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाईस मिनट का वीडियो हो गया, बाय बाय।